नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, chanakya neeti शास्त्र में मनुष्य के कल्याण के लिए कई सारे सूत्र दिए गए हैं। इन्हीं सूत्रों में chanakya ने स्त्रियों के लिए तीन चीजों को सबसे खतरनाक माना है। chanakya neeti में कहा गया है, जिस घर में गुणवान स्त्री होती है वो घर स्वर्ग के समान होता है। आइए जानते हैं chanakya के अनुसार किन तीन चीजों से स्त्रियों को हमेशा दूर रहना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में जरा विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, अहंकार। दोस्तों, अहंकार व्यक्ति का सबसे बड़ा शत्रु होता है। chanakya के अनुसार स्त्री को अहंकार से बचना चाहिए। अहंकार से स्त्री के घर से सुख समृद्धि धीरे धीरे नष्ट होने लगती है। उसके घर से लक्ष्मी और माता सरस्वती रूठ जाती हैं। इसीलिए दोस्तों, chanakya ने अहंकार को स्त्रियों के लिए बहुत खतरनाक बताया है। नंबर दो, अज्ञानता। दोस्तों, अज्ञानता स्त्री के लिए अच्छी नहीं होती। chanakya के अनुसार स्त्री को ज्ञानवान होना बेहद जरूरी है, क्योंकि समाज निर्माण में स्त्रियों की भूमिका सबसे अहम होती है। शिक्षित और ज्ञान से पूर्ण स्त्रियां ही समाज को नई दिशा प्रदान करती हैं। वो इन गुणों से घर को स्वर्ग बनाती हैं, जबकि स्त्री की अज्ञानता से सभ्य समाज की कल्पना करना भी असंभव होता है। नंबर तीन, लालच। दोस्तों, chanakya के अनुसार स्त्री को लालच से दूर रहना चाहिए। ये अवगुण स्त्री के परिवार को नष्ट कर देता है। chanakya के अनुसार जब स्त्री लालच करने लगती है तो वो घर की सुख शांति को नष्ट करने लगती है। लालच के कारण परिवार में गृह क्लेश देखने को मिलता है। कैकेयी को भी पुत्र मोह का लालच हुआ था, जिसके कारण पूरे अयोध्या में अशांति का वातावरण छा गया था। इसलिए दोस्तों, स्त्रियों को इन तीन चीजों से हमेशा बचकर रहना चाहिए। अब आइए दोस्तों जानते हैं स्त्री का कौन सा एक अंग पकड़ने से सोई हुई किस्मत भी जाग जाती है, या यूं कहें कि भिखारी भी राजा बन जाता है। दोस्तों, हिंदू धर्म में स्त्रियों को देवी का दर्जा दिया जाता है। देवी का दर्जा प्राप्त महिला जिसके सम्मान की बात हमेशा समाज के लोगों के द्वारा की जाती है। ऐसा कहा जाता है, जो व्यक्ति सच्चे मन से स्त्री का सम्मान करता है उस व्यक्ति को अपने जीवन में किसी भी तरह की परेशानी नहीं होती। इसके साथ ही उस व्यक्ति को अपने जीवन में हमेशा सफलता मिलती है। लेकिन क्या आपको ये बात मालूम है, अगर आप स्त्रियों के शरीर के इस एक खास अंग को छूते हो तो आपको महापुण्य मिलता है और आपकी सोई हुई किस्मत जाग उठती है। अगर आपको नहीं पता तो चलिए बताते हैं स्त्री के किस अंग को छूने से किसी भी व्यक्ति की सोई हुई किस्मत जाग सकती है।
दोस्तों, हर एक व्यक्ति के जीवन में स्त्रियां उसके साथ कई स्वरूप में रहा करती हैं। एक स्त्री ही किसी व्यक्ति की माँ होती है तो किसी की बहन और किसी की बहू होती है। अलग-अलग रूप में स्त्रियां व्यक्ति के जीवन में खुशियां लाने का काम करती हैं। स्त्रियों के बगैर पुरुषों का इस धरती पर अस्तित्व तो भी संभव नहीं है। दोस्तों, एक स्त्री पुरुष की हर एक खुशी और दुख में उसका साथ निभाती है। इसके साथ ही एक स्त्री को उसके जीवन में बहुत सारे दर्द भी सहने पड़ते हैं। जीवन में आने वाले हर एक दर्द को आराम से सह लेने वाली एक स्त्री विपरीत से विपरीत परिस्थितियों को भी हंसी खुशी झेल लेती है। दोस्तों, कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी हमेशा अपने चेहरे पर मुस्कुराहट बनाए रखने वाली लड़कियां अपने बच्चों को भी अच्छे संस्कार देने का काम करती हैं। इसके अलावा एक स्त्री अपने वंश को आगे बढ़ाने में अपनी अहम भूमिका निभाती है। एक साथ कई कार्यों को करने वाली स्त्रियां जिनके पैरों में बहुत बड़ा राज छिपा होता है, ऐसा कहा जाता है स्त्रियों के पैर छूने से व्यक्ति को अपने सारे जन्मों का पुण्य भी मिल जाता है। इसके साथ ही उस व्यक्ति को अपने जीवन में कामयाबी बहुत आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, सुबह सुबह स्त्रियों के पैर छूने से मिलने वाले आशीर्वाद की वजह से व्यक्ति के जीवन से निराशा का अंत होता है और उसके कारण व्यक्ति के अंदर सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होने लगता है और ऐसे व्यक्तियों से हमेशा देवी लक्ष्मी प्रसन्न रहती हैं, जिसकी वजह से उस व्यक्ति के जीवन में हमेशा खुशियां आती रहती हैं और सफलता ऐसे लोगों के कदम चूमती है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप भी ऐसा करते हैं तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.